हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy Z Fold three के फोल्डिंग प्रॉब्लम के बारे में। एकदम लेटेस्ट डिवाइस है ये। अगर आप लोग को लाइफ में फोल्डिंग की प्रॉब्लम आती है, ओके, तो मैं आप लोग को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। कुछ ट्रिक्स यहाँ पे मैं आप लोग को बताता हूँ, टिप्स भी बताता हूँ। सबसे पहले अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें। सैमसंग की अच्छी बात यह है कि भाई जब भी कोई नया डिवाइस आप लोग अगर ये ये भी फ़ोन यूज़ करें तो हर मंथ में आप लोग को सिक्योरिटी के अपडेट डेफिनेटली मिलेंगे ही मिलेंगे। तो आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें, हर मंथ आप लोग को जो अपडेट मिलेंगे सिंपली अपडेट करेंगे। टाइम टू टाइम आप लोग अपने फ़ोन को अपडेट करेंगे तो आप लोगों को कभी भी इस टाइप की प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। ओके, एंड अगर अपडेट कर रहे हैं फिर भी आप लोगों को अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो एक बार सेटिंग ओपन करिए। उसके बाद आप लोग को रीसेट सर्च कर लेना है। यहाँ पे रीसेट सर्च कर लिया आप लोगों ने। उसके बाद ओनली सेटिंग्स को रीसेट करना है। ओके, सेटिंग्स को रीसेट करने के बाद अगर कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सारी की सारी फिक्स हो जाएगी, जिससे आप लोग को फोल्डिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होगी तो मैंने जो आप लोगों को ट्रिक्स बताया हूँ हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। बट अगर देखिए अगर ये हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी, हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो आप लोगों को फ़ोन को टेक्नीशियन के पास दिखाना पड़ेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.